तो हे गाइस, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लूप्स क्या होता है और python में हम लोग लूपिंग कैसे करते हैं। तो बेसिकली लूप का क्या मतलब है, जैसे हम लोगों ने हमेशा सुना होगा कि वो इंसान लूप में फंस गया। लूप में फंस गया मतलब एक ही बात बार बार बोल रहा है, again and again same work जो है वो अगेन एंड अगेन कर रहा है, यानी बार बार कर रहा है। तो लूप का बेसिकली सिंपल सा इतना सा मतलब है कि अगर मैंने आपसे बोला कि भाई साहब मुझे हेलो प्रिंट करा के दिखाओ कितनी बार, 100 बार, तो आप बेवकूफ़ों के तरीके से प्रिंट को 100 बार तो नहीं लिखने वाले ना, ये काम तो आप नहीं करोगे। अगर आप समझदार होगे थोड़े से भी तो आप प्रिंट को यहाँ पे 100 बार नहीं लिखोगे। तो आप क्या करोगे, आप सोचोगे कि कुछ ऐसा मिल जाए, यानी कोई ऐसा मशीन या कोई ऐसा फंक्शन मिल जाए जो कि मेरा 100 बार चले, 100 टाइम्स चले। और उस फंक्शन में मैं लिखूँ क्या, उस फंक्शन का काम क्या हो, उस फंक्शन का काम हो कि प्रिंट हेलो करा दे। ठीक है, ये बात समझ में आती है। तो अगर लूप के बारे में हमें जानना है तो हमें दो चीज़ें समझनी पड़ेंगी। पहली कौन सी चीज़ है कि how many times, यानी कितनी बार वो लूप चल रहा है, और दूसरी बात कि हम उस लूप में चला क्या रहा है। जैसे अगर किसी एक बंदे ने दूसरे बंदे से बोला कि सपोज that एक टीचर है, टीचर ने स्टूडेंट ए से बोला कि तुम्हें बी को कितने थप्पड़ मारने हैं, 50 थप्पड़ मारने हैं। तो क्या किया, बी ए ने मारना शुरू किया 50 थप्पड़, और यार उसे पता चला यार मैं थक गया, 50 थप्पड़ मारते मारते थक गया और दुश्मनी अलग से हो गई। तो टीचर ने क्या सोचा, टीचर ने सोचा यार मैं एक मशीन बनाता हूँ, ठीक है, जो कि क्या काम करेगा, जो कि 50 बार थप्पड़ मार सके या जो कि थप्पड़ मार सके। तो उसमें मैंने क्या वर्किंग एक ऐसी फिट की, एक ऐसा डंडा फिट किया, एक कुछ ऐसा फिट किया जो कि हर बार क्या करे, घूमता रहे, ताकि हर बार थप्पड़ मारता रहे। और मैंने सेट कर दिया कि मैं 50 बार मारूं या 25 बार मारूं, तो मैंने इसके लिए एक वैल्यू छोड़ दी कि मैं वहां पे वैल्यू भर दूं 50 तो ये 50 बार चले, वैल्यू भर दूं 25 तो 25 बार चले। तो बेसिकली ये था हम लोग का लूप का कॉन्सेप्ट कि मुझे दो चीज़ें सीखनी है, क्या चीज़ कि कितनी बार चलना है यानी how many times, और दूसरी क्या कंडीशन है, दूसरी ये चीज़ है कि क्या चलना है, व्हाट। तो क्या चलना है वो तो हम लिख देंगे कि अगर मुझे प्रिंट कराना है या मुझे जो भी कराना है, पर कितनी बार चलना है इसको कैसे कंट्रोल करो। तो इसको कंट्रोल करने के लिए सबसे सही तरीका यह है कि एक आदमी को बिठा दो। सपोज that आदमी आई को मैंने बिठा दिया और आई को दे दिया कि I is equal to 3, ऐसा मैंने आई को बोल दिया कि तुम्हारे पास 3 है। हर बार जब ये लूप चले, हर बार जब ये लूप रन करे तो तुम क्या करो, तुम 3 में 1 बढ़ा दो, ठीक है, 3 में 1 बढ़ा दो, सॉरी जो भी तुम्हारे पास वैल्यू उसमें 1 बढ़ा दो, तो आई की वैल्यू 4 हो जाए, आई की वैल्यू 5 हो जाए, आई की वैल्यू 6 हो जाए। और तुम्हें कब तक करना है, जब तक आई की value less than equal to 20 हो। तो मैंने उस बंदे को बता दिया। अब कोडिंग में कैसे लिखेंगे, कोडिंग में बस सिंपल सा इतना सा लिखना है। मैंने एक बंदे आई को बिठाया, आई को मैंने सपोज that 5 दे दिया। मैंने उसे बोला कि जब तक आई की वैल्यू लेस देन इक्वल to 10 हो तब तक तुम चलते रहो, तब तक तुम्हें काम करना है। अब काम क्या करना है वो मैं यहाँ लिखूंगा। काम करना है प्रिंट हेलो, यानी हेलो को प्रिंट कराते रहो। कब तक प्रिंट कराते रहो? जब तक मेरी आई की वैल्यू 10 से छोटी है। तो अगर मैंने इस कोड को रन कराया तो मेरा क्या चलने वाला है, मेरा चलने वाला है एक इनफाइनाइट लूप, क्योंकि आई की वैल्यू तो हर बार आई की वैल्यू 5 हुई, अंदर चला, अंदर आया, फिर उसने कंडीशन चेक करी, कंडीशन में अभी भी आई की वैल्यू लेस देन 10 है, फिर आया, फिर कंडीशन चेक करी, फिर आया, फिर कंडीशन चेक करी, फिर आया। तो यार यहाँ पे देखो ये एक इनफाइनाइट लूप बन गया। तो इनफाइनाइट लूप से बचने के लिए हम क्या करेंगे, आई की वैल्यू प्लस इक्वल टू 1, यानी आई की वैल्यू पहले 5 थी, 6 हुई, 7 हुई, 8 हुई, 9 हुई, 10 हुई, डॉट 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 ऐसे बढ़ती जा रही है। जब आई की वैल्यू 10 हुई होगी तो भी ये कंडीशन सेटिस्फाई हुई, अंदर गया, आई की वैल्यू 11 हो गई। वापस से जब लूप चेक हुआ तो 11 लेस देन इक्वल टू 10, ये मेरी फॉल्स कंडीशन है, यानी अब मुझे रुकना पड़ेगा। तो वाइल लूप, अगर मैं यहाँ पे वाइल लूप की बात करूँ तो वाइल लूप का ये जो मतलब होता है वो इतना होता है कि तुम्हें तब तक चलना है जब तक मुझे कोई फॉल्स कंडीशन ना मिले, ठीक है। फॉल्स कंडीशन मिलते ही मैं लूप को टर्मिनेट कर दूंगा। इतनी बात समझ में आती है। तो यार ये था मेरा बेसिकली वाइल लूप। अब अगर मुझे चलाना है किसी चीज को 5 बार तो मैं क्या करूंगा, वाइल आई की वैल्यू स्टार्टिंग की वैल्यू सपोज that कुछ भी दे दूं, या आई की वैल्यू मैंने दे दिया, यहाँ पे दे दिया 10 दे दिया, या 9 दे दिया, 5 दे दिया, कुछ भी दे सकते हो, 0 भी दे सकते हो। आई की वैल्यू मैंने 0 दे दिया। आई की वैल्यू कब तक चलती रहे, आई की वैल्यू तब तक चलती रहे जब तक आई की वैल्यू लेस देन 5 रहे। और हर बार क्या करना है, print में मैंने क्या करना है, print में मैंने कर देना है हेलो। सपोज that मैंने print में हेलो कर दिया, और हर बार मैं आई की वैल्यू बढ़ाता जाऊंगा, आई की आई प्लस इक्वल टू 1 मैंने ये लिख दिया। आई की वैल्यू 0 होगी चलेगा, 1 पे चलेगा, 2 पे चलेगा, 3 पे चलेगा, आई की वैल्यू एक टाइम पे 4 हो जाएगी, ठीक है। तो आई की वैल्यू 4 हो गई, चेक हुआ 4 लेस देन इक्वल टू 5, बिल्कुल सही है। आई की वैल्यू फिर आई, आई की वैल्यू फिर बढ़ के 5 हो गई। सपोज ये जो लिखा है ना ये यही है, I is equal to I plus 1 ही लिखा है, बस python ने थोड़ा छोटे में लिख दिया है, ठीक है। आई की वैल्यू 5 हो गई, कंडीशन यहाँ चेक हुआ, कंडीशन हो गई फेल, आई की वैल्यू 5 जरूर है पर इस बार लूप नहीं चलने वाला। तो लूप मेरा 0 पे चला, 1 पे चला, 2 पे चला, 3 पे चला, 4 पे चला, यानी टोटल 5 टाइम्स लूप चला। तो यार ये हम लोगों ने देख लिया वाइल लूप मेरा कैसे काम करता है। अब यार देखो python ने दो तरीके के लूप बताए हैं, एक वाइल लूप बताया है, एक फॉर लूप बताया है। तो दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर सिर्फ इतना है, इंप्लीमेंट करने का तरीका अंतर है। अंतर क्या है, जैसे मैंने वाइल लूप कुछ ऐसा लिखा, वाइल लूप कंडीशन और नीचे अंदर अपडेट होता है, स्टार्टिंग मैंने वैल्यू दे दी और अंदर हमने कंटेंट लिख दिया। फॉर लूप का क्या कहना है, फॉर लूप का कहना है कि मुझे फॉर एक वेरिएबल देना पड़ेगा, इन लगाना पड़ेगा और यहाँ पे कुछ सेट ऑफ वैल्यूज देनी पड़ेंगी। सेट ऑफ वैल्यूज कैसे, जैसे मैंने List में दे दी 2 3 5 7, ठीक है, 2 3 5 7 सेट ऑफ वैल्यूज दे दी, और यहाँ पे जो वेरिएबल रखा सपोज that I रख दिया, तो आई क्या करेगा, हर बार इसमें से एक एक वैल्यू निकालता रहेगा, एक एक वैल्यू निकालता रहेगा। कब तक निकालेगा, जब तक सारी वैल्यू खत्म नहीं हो जाती। तो सबसे पहले आई की वैल्यू स्टार्टिंग में क्या होगी, 2 होगी, फिर आई की वैल्यू 3 होगी। यानी अगर मैं यहाँ पे प्रिंट ऑफ आई आपको करा के दिखाऊं तो मेरा क्या हो जाएगा, 2 3 5 7। मेरी 4 बार लूप चलने वाली है, क्योंकि आई की वैल्यू पहले 2 आ रही है, 3 आ रही है, 5 आ रही है, 7 आ रही है। ये बात समझ में आती है, ठीक है। अब अगर समझो कि मेरे पास एक लिस्ट रखा हुआ है, ठीक है, लिस्ट में मेरा है 2 3 5 7, और मैं क्या चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि लिस्ट में अपना एलिमेंट की जगह मुझे index चाहिए, ठीक है। सपोज that मेरा LST है, क्या है, 2 3 5 7, मुझे एक्सेस करना है इसकी वैल्यू की जगह index, यानी 0 1 2 और 3, ठीक है। एक बात बताओ, अगर मैंने आपको बोला कि LST के फिफ्थ index या थर्ड index या फर्स्ट index की वैल्यू बताओ तो कैसे बताओगे, ऐसे ही बताओगे ना, LST of 1। इसको प्रिंट कराओगे तो ये क्या देगा आपको, 3 दे देगा। ये बात समझ में आई, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अब ये चीज देखते हैं कि अगर मुझे index चाहिए तो मैं कैसे लाऊंगा। तो यार range फंक्शन एक होता है, range 3 वैल्यू मांगता है, कौन सी, स्टार्टिंग वैल्यू, एंडिंग वैल्यू और किस तरीके से मेरा इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है। अगर मैंने range में डिफॉल्ट में सिर्फ एक वैल्यू डाल दी, वैल्यू क्या डाल दी, 7। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है range ने स्टार्टिंग वैल्यू 0 ली है, एंडिंग वैल्यू 7 लिया है और इंक्रीमेंट 1 का लिया है। जैसे हम लोग लिस्ट में करते थे, लिस्ट में अगर मुझे प्रिंट कराना है 0 से लेकर 3 तक, तो मैं क्या करता था, LST में 0 कॉलन और यहाँ पे 3 डाल देता था। तो ये क्या करता था, 0 पे चलता था, 1 पे चलता था और 2 पे चलता था, 3 पे नहीं चलता था। और यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इंक्रीमेंट 1 का होता था और आखिरी वाली वैल्यू इसे छोड़नी है। सेम काम range भी यहाँ पे कर रहा है। range का सिंपल सा मतलब है, अगर मैंने range के अंदर लिख दिया यहाँ पे, range के अंदर लिख दिया यहाँ पे 2, 4, 1, तो range मुझे क्या देगा, range मुझे देगा 2 देगा। range टाइप का एक ऑब्जेक्ट समथिंग बनेगा और उसमें 2 भरा रहेगा, 3 भरा रहेगा और 4 भरना चाहिए था पर 4 आखिरी वैल्यू है तो यहीं से इतना ही भर पाएगा, केवल 2 वैल्यू। अगर मैंने range के अंदर यहाँ पे लिख दिया 2, 9, तो बाय डिफॉल्ट ये 1 का इंक्रीमेंट ले लेता है, तो भी ये कितनी बार चलेगा, 2 3 4 डॉट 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 8 तक चलेगा, 9 नहीं चलेगा क्योंकि 9 आखिरी वैल्यू है। अगर मैंने range के अंदर यहाँ पे डाल दिया 7, ठीक है, तो range के अंदर अगर सिंगल वैल्यू पड़ी, इसका क्या मतलब है, स्टार्टिंग वैल्यू 0 ले लेगा, ठीक है, एंडिंग वैल्यू 7 ले लेगा, इंक्रीमेंट 1 का ले लेगा। तो range मेरा क्या, 0 से लेके 6 तक सारी वैल्यू 1 2 3 4 5 और 6, ठीक है, सारी वैल्यू दे देगा, 7 नहीं देगा। अगर मुझे इसे देखना है तो मुझे सिंपल मैं बताता हूँ आपको, अगर आपको ये क्या करना है, आपको देखना है कि range ऑफ 7 क्या देता है असल में, तो एक काम करो, इसको लिस्ट में कन्वर्ट करो और प्रिंट करा दो, ठीक है।
print करा दो इसको। तो जब आप इसको print कराओगे तो आउटपुट आपका कुछ ऐसे आएगा, 0 1 2 ऐसे डॉट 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 6 तक सारी वैल्यू आ जाएंगी। तो अगर मुझे एक लिस्ट दी हुई है, लिस्ट है 3, 2, 3, 5, 1, 9, और मुझे क्या करना है, मुझे सबकी index चाहिए, ठीक है, सबकी index चाहिए। तो मैं index कैसे लूंगा? मुझे पता है स्टार्टिंग index 0 होता है, एंडिंग index मेरा n-1 होता है, जहां पे n क्या है, लेंथ ऑफ लिस्ट, यानी लिस्ट की लेंथ क्या है, कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। तो मैंने पहली लाइन लिखी n is equal to length of list. अगली मैंने क्या लिखी, फॉर index in range के अंदर मैंने क्या डाल दिया, रेंज के अंदर मैंने n डाल दिया। n की वैल्यू क्या थी इस जगह पे, 1 2 3 4 5। रेंज के अंदर 5 डालोगे, इसका क्या मतलब है, 0 से लेके ऐसा कुछ देगा 0 5 1, ठीक है, ये है रेंज का मतलब। इसका क्या मतलब है, 0 लेना है, 1 लेना है, 2 लेना है, 3 लेना है, 4 लेना है, यानी आखिरी वैल्यू अपने आप निगलेक्ट कर देना है। तो मैंने रेंज 9 n डाल दिया, 0 1 2 3 और 4, इतनी वैल्यू ये मेरी लेने वाली है। बात हमें समझ में आई। अगर मैं यहाँ पे print index print कराता हूँ, ठीक है, तो मेरा क्या प्रिंट होने वाला है, यहाँ पे 0 प्रिंट होगा, 1 प्रिंट होगा, 2 प्रिंट होगा, 3 प्रिंट होगा, 0 1 2 3 और 4 भी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। मैं चाहता हूं कि अगर मुझे किसी लिस्ट का index मिल गया है तो क्या मैं वैल्यू प्रिंट करा सकता हूं? बिल्कुल प्रिंट करा सकता हूं। कुछ ऐसा, print index comma LST of index, यानी LST के उस index की वैल्यू प्रिंट करा दो। ये मुझे क्या देने वाला है, ये मुझे देने वाला है 0 1 2 3 4, और उसके सामने मुझे वैल्यू देने वाला है 0 पे 2 3 5 1 9। आउटपुट जो मेरा इसका आउटपुट आने वाला है, अगर मैंने ये स्टेटमेंट लिखा तो आउटपुट कुछ ऐसे आने वाला है। अब देखो, अगर मुझे केवल किसी लिस्ट में मुझे चाहिए था LST is equal to 239 2917 something ऐसा है, और मुझे इसके index के साथ साथ इसकी वैल्यू भी चाहिए, तो इसके लिए python ने क्या किया, इन्यूमरेट नाम का एक फंक्शन बना दिया। इन्यूमरेट नाम का फंक्शन क्या करता है, इसे की वैल्यू पेयर में कन्वर्ट कर देता है, की वैल्यू पेयर में, जहां पे की क्या होने वाली है, की होने वाली है उसका index और वैल्यू होने वाली है उसकी वैल्यू। सपोज that जो अभी हमने दो फॉर लूप पढ़े ना, कि एक में index निकाल लें, एक में आइटम निकाल लें, इन्हीं दोनों को कंबाइन करके इन्यूमरेट नाम का फंक्शन बना दिया। तो ये फंक्शन कैसे काम करता है, ये फंक्शन कुछ ऐसे काम करता है, for this in enumerate of LST, enumerate of LST, और यहाँ पे कॉलन लगाऊंगा। अब ये क्या करने वाला है, ये की वैल्यू पेयर फाइंड करने वाला है, की कॉमा वैल्यू एक जगह, फिर की कॉमा वैल्यू एक जगह, फिर की कॉमा वैल्यू एक जगह, यानी एक आइटम में मेरी क्या है, दो वैल्यूज हैं, तो मुझे यहाँ पे दो वैल्यू भी देनी पड़ेगी, की कॉमा वैल्यू, ठीक है, की कॉमा वैल्यू इन्यूमरेट, और print में कराना चाहता हूँ की कॉमा वैल्यू।
ठीक है, ये मुझे क्या प्रिंट करेगा, 0 पे 2, 1 पे 9, 2 पे 1, 3 पे 7, 0 1 2 3, ऐसा मुझे प्रिंट करके दे देगा। तो यार इन्यूमरेट क्या करता है, इन्यूमरेट चीज़ों को आसान कर देता है। तो अक्सर आप लोग इन्यूमरेट यूज़ क्या करिए, काफ़ी अच्छी चीज़ है। अब यार आते हैं, ये देखो ये पूरा जो भी अभी हमने देखा ये एक Dictionary जैसा लग रहा है। Dictionary क्या होता है, Dictionary भी समझ लेते हैं। A is equal to अगर मेरा 1 पड़ा हुआ है, बी पे मेरा 2 पड़ा हुआ है, 3 पे मेरा क्या पड़ा हुआ है, 3 पे मेरा पड़ा हुआ है 7, ऐसा सॉरी सी पे मेरा पड़ा हुआ है 7। ऐसा मेरी कोई Dictionary है। तो Dictionary में 3 फंक्शन है जो कि आपको याद रखने हैं। पहला डॉट आइटम्स, दूसरा डॉट कीज, तीसरा डॉट वैल्यूज। यार ये आपको याद हो जाएगा क्योंकि नेम सिमिलर है, वैल्यूज मतलब ये सारी वैल्यू, की मतलब ये सारी की, और आइटम्स मतलब की और वैल्यूज साथ में। तो अगर आपने d dot items चला दिया तो क्या होने वाला है, आपका एक ऑब्जेक्ट बन जाएगा जिसमें key comma value, key comma value ऐसे रखी होगी। तो कुछ ऐसा हो जाएगा a comma 1 comma b comma 2 comma c comma 7। ये मेरा कब होने वाला है, जब मैंने डॉट आइटम्स चलाया। तो मुझे फॉर, अब देखो यहाँ पे दो दो वैल्यू मुझे एक्सट्रैक्ट करनी है, तो मैं क्या करूँगा, for key comma value val in d dot, यहाँ पे मैं करने वाला हूँ आइटम्स। और अगर मैं यहाँ पे प्रिंट की और की कॉमा वैल्यू प्रिंट कराता हूँ, ठीक है, की कॉमा वैल्यू, तो मेरा यहाँ क्या प्रिंट होने वाला है, मेरा यहाँ प्रिंट होने वाला है ए के सामने 1, बी के सामने 2 और सी के सामने 7। तो ये मेरा आइटम्स काम करता है। अगर मैंने यहीं पे d dot की चूज की होती तो कीज का क्या मतलब है, जितनी भी कीज हैं वो ला के रख दो, तो ए है, बी है और सी है, तो कुछ ऐसा बन जाता। अगर मैंने ये प्रिंट किया होता तो मैं क्या करता, फॉर के इन प्रिंट के, ठीक है, मैंने ये क्यों लिखा, मुझे ये नहीं लिखना है, मुझे लिखना है इसकी जगह पे d dot keys. मैं बताता हूँ कि मैं ये बता रहा था कि अगर d dot keys लिखिए तो कुछ ऐसा रियल में हो रहा होगा उस जगह पे, ठीक है। अगर d dot values लिखिए तो d dot values आपको क्या दे देता है, d dot values आपको ये सारी वैल्यूज दे देता है। एक काम करिएगा आप लिस्ट में d dot items, d dot keys, d dot values print करा लीजिएगा, आपको दिख जाएगा कि असल में हो क्या रहा है अंदर, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है एक तरीके से। आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये लिख के बताओगे कि आखिर आउटपुट क्या आ रहा है, ये वाला एग्जाम्पल लीजिएगा और आप ये बताइएगा कि आउटपुट क्या आ रहा है।
तो गाइज़ ये था हम लोग का आज का सेशन। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इम्पॉर्टेंट Topics के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.